मेरे प्यारे साथियों नमस्कार। आज की वीडियो में राजस्थान जीके के 25 बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न लेके और ये सभी प्रश्न एग्जाम की दृष्टि से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आप लोग वीडियो को शुरू से अंत तक देखेगा। साथ ही रोजाना राजस्थान जीके के ऐसे ही वीडियो पाना चाहते हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको डेली राजस्थान जीके के important question के वीडियो मिलते रहेंगे। पहला क्वेश्चन आपके सामने, राजस्थान राज्य का पहला ऐसा गांव कौन सा है जहां टेलीमेडिसिन सेंटर खोला गया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एग्जाम की दृष्टि से याद कर लीजिएगा। राजस्थान का पहला ऐसा कौन सा गांव है जहां टेलीमेडिसिन सेंटर खोला गया? जल्दी से आप लोग उत्तर दीजिएगा। तो ये कैथून गांव है, ये कौन से ज़िले में आता है? ये कोटा के अंदर है। ऑप्शन ए हमारा उत्तर रहेगा, कैथून के अंदर राजस्थान का पहला टेलीमेडिसिन सेंटर खोला गया। क्वेश्चन नंबर टू की बात करते हैं, राजस्थान का दूसरा कैंसर अस्पताल कब और कहां स्थापित किया गया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, जल्दी से आप लोग उत्तर दीजिएगा। राजस्थान का दूसरा कैंसर अस्पताल जो कि कहां और किस जिले में कब खोला गया, जल्दी से आप लोग उत्तर बताइए। तो ये 2007 में खोला गया था कोटा के अंदर, 28 अप्रैल 2007 में। ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करते हैं, राजस्थान में राष्ट्रीय कुष्ठ उन्मूलन कार्यक्रम कब प्रारंभ हुआ? बहुत ही अच्छा प्रश्न है, आप लोग ध्यान दीजिएगा। राजस्थान के अंदर राष्ट्रीय कुष्ठ उन्मूलन कार्यक्रम कब प्रारंभ हुआ था, याद कर लीजिएगा, एग्जाम में प्रश्न पूछा गया था 1970 और इकहत्तर के अंदर। ऑप्शन ए हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फोर की बात करते हैं, राजस्थान का प्रसिद्ध सास बहू का मंदिर किस जिले के अंदर है? बहुत ही इजी क्वेश्चन है और बहुत बार रिपीट हो चुका है और आप लोग उत्तर दीजिएगा और वीडियो के अंत में ईमानदारी से बताइएगा कि 25 में से आपके कितने सही हुए, इससे आपकी प्रैक्टिस ही हो जाएगी और आपको पता लग जाएगा कि आपकी तैयारी कैसी। आप लोग हर एक क्वेश्चन का आंसर जरूर दीजिएगा। तो सास बहू का जो मंदिर है वो नागदा के अंदर है और नागदा किस जिले में है? तो ये उदयपुर के अंदर है। ऑप्शन डी हमारा उत्तर रहेगा, नागदा जो कि एग्जैक्ट स्थान है। क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करते हैं, राजस्थान के प्रसिद्ध लोक देवता बाबा रामदेव जी का जन्म किस स्थान पे हुआ था? बहुत ही अच्छा प्रश्न है और एग्जाम में कई बार पूछा गया, आप लोग याद कर लीजिएगा, आगे भी पूछा जा सकता है। बाबा रामदेव जी का जो जन्म है वो एग्जैक्ट स्थान किस स्थान पे हुआ था? तो उड़ुकसमेर, ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। उड़ुकासमेर में बाबा रामदेव जी का जन्म हुआ था, याद कर लीजिएगा आप लोग। क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करते हैं, राजस्थान के एकमात्र लोक देवता जिनके नाम पे डाक टिकट जारी किए गए थे। इजी क्वेश्चन है लेकिन बहुत बार रिपीट हो चुका है एग्जाम में। राजस्थान के किस लोक देवता के नाम पे डाक टिकट जारी किए गए थे? देवनारायण जी, ऑप्शन डी हमारा उत्तर रहेगा।
क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करते हैं, राजस्थान के किस दुर्ग की ऊंचाई तथा विशालता के लिए कहा जाता है कि इसे देखने में पगड़ी गिर जाती है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। राजस्थान के इस दुर्ग के लिए लाइन बहुत फेमस रही है और एग्जाम में कई बार इस पे प्रश्न बन चुका है कि किस दुर्ग के लिए कहा जाता है उसकी ऊंचाई और विशालता को लेके कि इसे देखने पे सिर की पगड़ी गिर जाती है, तो ये कुंभलगढ़ दुर्ग है। ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर एट की बात करते हैं, राजस्थान में मयूर ध्वजगढ़ के नाम से प्रसिद्ध दुर्ग कौन सा है? राजस्थान के अंदर मयूर ध्वजगढ़ किस दुर्ग को कहा जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, बहुत अच्छा प्रश्न आप लोग याद कीजिएगा। तो मयूर ध्वजगढ़ मेहरानगढ़ दुर्ग को कहा जाता है। ऑप्शन ए हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करें, राजस्थान का कौन सा दुर्ग प्रातःकाल और सूर्यास्त के समय सूर्य की लालिमा के समान सोने के समान चमकता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये प्रश्न भी कई बार रिपीट हो चुका है कि राजस्थान का कौन सा ऐसा दुर्ग है जो सुबह और शाम को सूर्य की लालिमा से सोने के समान या सोने के समान चमकता है? तो सोनारगढ़ या फिर जैसलमेर दुर्ग, ये जैसलमेर के अंदर है। ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर टेन की बात करें, राजस्थान का कौन सा जिला प्रस्तर मूर्ति के लिए जाना जाता है? राजस्थान का कौन सा ऐसा जिला है जो प्रस्तर मूर्ति के लिए जाना जाता है? तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है, जयपुर। ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह की बात करें, राजस्थान में आदिवासियों का सबसे प्रसिद्ध आस्था केंद्र है जहाँ पे मेला लगता है। आदिवासियों का सबसे फेमस स्थान या फिर आस्था केंद्र या फिर मेले का स्थान जो ये बेणेश्वर है। ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा, बेणेश्वर जो कि आदिवासियों का सबसे प्रसिद्ध आस्था केंद्र है। क्वेश्चन नंबर बारह की बात करें, राजस्थान की कला साहित्य एवं संस्कृति में सर्वाधिक योगदान किनका? देखिए राजस्थान में जो है कला साहित्य और संस्कृति का अहम योगदान रहा है और इसके अंदर सर्वाधिक योगदान जो किनका है, मीणा का है, राजपूतों का है, जैनियों का है, ब्राह्मणों का है। तो यहाँ पे राजपूतों का सर्वाधिक योगदान रहा है। ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है और राजस्थान जीके के ऐसे important question पाना चाहते हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, आपको डेली क्लासेज मिलती रहेगी। क्वेश्चन नंबर तेरह की बात करें, राजस्थान का प्रसिद्ध गोगा जी का जो मेला वो कहाँ पे बढ़ता है? गोगा जी का जो मेला वो कहाँ पे बढ़ता है, प्रश्न पूछा गया है। तो इजी क्वेश्चन है, गोगा मेड़ी के अंदर। ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौदह की बात करें, राजस्थान में नीलकंठ महादेव का मंदिर किस स्थान पे स्थित है? राजस्थान के अंदर नीलकंठ महादेव का जो मंदिर है वो किस स्थान पे है? तो ये है भैंसरोडगढ़ के अंदर है। ऑप्शन डी हमारा उत्तर रहेगा।
क्वेश्चन नंबर पंद्रह की बात करें, राजस्थान में गोबर से घर की दीवारों व चबूतरे पे क्या बनाया जाता है? एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुका है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। राजस्थान के अंदर गोबर से घर की दीवारों और चबूतरे पे क्या बनाए जाते हैं, जो ग्रामीण से बच्चे बिलोंग करते हैं वो सही कर देते हैं। देखिए ध्यान देने वाली बात है, ये प्रश्न आगे भी रिपीट हो सकता है, तो इसे सांझी कहा जाता है। ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा, मारना नहीं होगा। क्वेश्चन नंबर सोलह की बात करें, राजस्थान में प्रसिद्ध ढाई दिन का झोंपड़ा किस जिले के अंदर है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि ढाई दिन का झोंपड़ा जो कि राजस्थान के किस जिले के अंदर है, तो ये अजमेर के अंदर है। ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। इसका नाम ढाई दिन का झोंपड़ा इसलिए पड़ा था क्योंकि इसका निर्माण ढाई दिन के अंदर हुआ था। क्वेश्चन नंबर सत्रह की बात करें, राजस्थान में लगभग 1800 गुप्तकालीन सिक्के के किस स्थान पे मिले थे? राजस्थान के अंदर लगभग 1800 गुप्तकालीन सिक्के जो किस स्थान पे पाए गए थे? बयाना के अंदर। ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 18 की बात करें, राजस्थान में मेवाड़ का भीष्म पितामह किस शासक को कहा जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, कई बार रिपीट भी हो चुका है कि मेवाड़ का भीष्म पितामह किस शासक को कहा जाता है। आप लोग उत्तर दीजिएगा और वीडियो के अंत में आप सभी से एक इंपॉर्टेंट प्रश्न पूछा जाएगा, उसका भी आप लोग उत्तर जरूर बताएं। तो इसका उत्तर रहेगा ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर उन्नीस की बात करें, राजस्थान में अलाउद्दीन खिलजी ने किस दुर्ग को जीत के उसका नाम खैराबाद रखा था? राजस्थान के किस दुर्ग को जीतकर अलाउद्दीन खिलजी ने उसका नाम बदल के खैराबाद रखा था? बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। तो सिवाना दुर्ग है, ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। आज के वीडियो में वही क्वेश्चन है जो एग्जाम में बार बार रिपीट हो रहे हैं। क्वेश्चन नंबर बीस की बात करें, राजा का वह प्रसिद्ध राजपूत राजा कौन था जिसने राजस्थान में सर्वाधिक दुर्गों का जीर्णोद्धार एवं निर्माण करवाया था? बहुत ही अच्छा प्रश्न एग्जाम में कई बार पूछा भी गया है। देखिए ये सारे प्रश्न हैं जो एग्जाम में आगे भी पूछे जा सकते हैं, तो आप लोग याद कर लेना, आपके दो से चार नंबर पक्के हो सकते हैं। आप लोग वीडियो दोबारा भी देख सकते हैं। तो सर्वाधिक दुर्गों का निर्माण व जीर्णोद्धार किसने करवाया था? महाराणा कुंभा ने। ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस की बात करें, स्वतंत्रता के समय राजस्थान में कुल कितने ठिकाने और रियासतें थीं? आज़ादी के समय राजस्थान के अंदर कुल कितने ठिकाने और रियासतें थीं? तो उन्नीस रियासतें थी और तीन ठिकाने थे। ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर बाईस की बात करें, राजस्थान राज्य में मिट्टी से बना प्रसिद्ध बांध कौन सा है? राजस्थान के अंदर मिट्टी से प्रसिद्ध बांध कौन सा बना हुआ है? पाचना, मेजा और बिसलपुर या जाखम। जल्दी से आप लोग उत्तर बताइए। तो मिट्टी से बना हुआ प्रसिद्ध बांध है पाचना बांध, ऑप्शन ए हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेईस की बात करें, राजस्थान राज्य का बत्तीसवां जिला करौली कब अस्तित्व में आया था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आप लोग याद कीजिएगा, बत्तीसवां तैंतीसवां जिला जरूर याद कर लीजिएगा क्योंकि एग्जाम में इस तरह के प्रश्न जरूर पूछे जाते हैं। तो बत्तीसवां जिला करौली जो कि कब अस्तित्व में आया था? उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ सतानवे को, ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा।
क्वेश्चन नंबर चौबीस की बात करें, राजस्थान का वह जिला जिसकी सीमा गुजरात व पाकिस्तान से लगती है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। राजस्थान का वह कौन सा जिला है जिसकी सीमा गुजरात से भी लगती है, पाकिस्तान से भी लगती है, तो वो है बाड़मेर। ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। देखिए इस तरह के प्रश्न भी एग्जाम में पूछे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर पच्चीस की बात करें, कालीबंगा राजस्थान के किस जिले के अंदर है? वेरी वेरी इजी है, जो कि हनुमानगढ़ के अंदर है कालीबंगा। ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। अब बात करते हैं वीडियो के अंत में आप सभी से एक मोस्ट important question पूछा जा रहा है, इसका आप लोग उत्तर जरूर दीजिएगा। देखते हैं कितने बच्चे सही दे पाते हैं। ठीक है, राजस्थान का प्रवेश द्वार एवं पूर्वी द्वार कहलाता है। राजस्थान का प्रवेश द्वार और पूर्वी द्वार किसे कहा जाता है? और ये भी बताना है कि 25 में से आपके कितने सही हुए, ईमानदारी से कमेंट कीजिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कर देना। वीडियो कैसा लगा अपनी राय देना हो, सुझाव देना हो तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा। और डेली राजस्थान जीके के ऐसे important question की वीडियो पाना चाहते हैं, चैनल को आज ही सब्सक्राइब करके पास में जो घंटी बनी है उसको ज़रूर दबा लें। राजस्थान जीके का हर एक important question आप सभी तक पहुंचाया जाएगा वीडियो के माध्यम से, तो सब्सक्राइब करके हमारे साथ बने रहिएगा। Thank you.